नमस्कार, मैं Deeksha Singh और Boldsky में आपका स्वागत है। आज के दौर में लड़के लड़कियाँ शादी को लेकर जल्दबाजी नहीं दिखाते हैं। यहाँ तक कि पेरेंट्स भी पहले बच्चों के अच्छे से सेटल हो जाने का इंतज़ार करते हैं और फिर उनके लिए रिश्ता तलाशते हैं। इससे मैरिड कपल को ज़्यादा बेहतर जीवन जीने में सहायता मिलती है। लेकिन बात प्रेगनेंसी की हो तो इसके लिए एक उम्र के बाद महिलाओं को कंसीव करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आने लगती है। कंसीव हो भी जाए तो मिसकैरेज से लेकर स्टिल बर्थ का खतरा बढ़ जाता है। 20 से 30 साल की उम्र को प्रेगनेंसी के लिए बेस्ट पीरियड माना जाता है। इस एज ग्रुप से जुड़ी महिलाओं में प्रेगनेंसी से जुड़ी समस्याओं का सामना करने की आशंका काफ़ी कम होती है। इस उम्र में महिला के शरीर में सबसे ज़्यादा स्वस्थ अंडे होते हैं, जिससे कंसीव करने का सक्सेस रेट ज़्यादा हो जाता है। 30 से उनतालीस साल की उम्र। 30 के एज ग्रुप में एंटर करते हुए महिला के शरीर में मौजूद अंडों की संख्या कम होने लगती है। महिला के शरीर में करीब 10 लाख अंडे होते हैं, जो प्यूबर्टी तक आते आते 3 लाख ही रह जाते हैं। इनमें से 300 से 400 ही ऐसे होते हैं जो प्रेगनेंसी में सफल हो सकें। सैंतीस की उम्र तक सिर्फ सत्ताईस हजार अंडे ही रह जाते हैं। ऐसे में कंसीव करने का प्रतिशत बहुत कम रहता है। इस एज ग्रुप में यदि महिला कंसीव कर भी लेती है तो उसे कई तरह की मेडिकल प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, जो कोख में पलने वाले बच्चे के विकास पर असर डालता है। इतना ही नहीं, इस एज ग्रुप में कंसीव करने पर गर्भपात की आशंका भी ज्यादा होती है। 40 से उनचास साल की उम्र के बीच एक स्टडी के मुताबिक इस एज ग्रुप में यदि महिला तीन महीने तक कंसीव करने का प्रयास करे तो उसका सक्सेस रेट सिर्फ सात प्रतिशत ही होता है। यदि वह प्रेग्नेंट हो भी जाती है तो उसके और बच्चे के कई तरह के हेल्थ रिस्क में पड़ने की आशंका होती है। इन खतरों में गर्भपात, समय से पहले डिलीवरी, बच्चे का कम वजन, बच्चे में जन्म से ही कई बीमारियां, जन्म के समय बच्चे की मौत शामिल है। इस उम्र में कंसीव करने वाली महिलाओं में बीपी व शुगर की समस्या आम होती है, जो मिसकैरेज के खतरे को दोगुना बढ़ा देते हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। इसी तरह की अन्य जानकारियों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।